नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. तीस साल के बाद जब शनिदेव हैं मकर में, तब बना रहे हैं सस नामक महापुरुष राजयोग। और ये राजयोग कुछ ऐसी राशियां हैं जिनका किस्मत ही पूरी तरह से या फिर जीवन को पूरी तरह से बदल कर रख देंगे। और राजयोग चलेगा 2025 तक, यानी पूरे पाँच साल तक इस राजयोग का फायदा आपको मिलेगा। तो इस समय का फ़ायदा कैसे उठाएं, कैसे धन की बारिश होते हुए देखें, क्योंकि ये राजयोग छप्पर फाड़ ऊंचाइयां देता है। अब जैसा कि आपको पता है, अभी देवगुरु के साथ हैं, लेकिन इसके बाद गुरु कुंभ में जाएंगे, तब मकर में शनिदेव रह जाएंगे अकेले, तब इस राजयोग का बेनिफिट मिलेगा। लेकिन जैसे ही एक बार फिर से 15 सितंबर को कुंभ में आएंगे, कुंभ राशि से आएंगे देवगुरु मकर में, तब एक बार फिर से नीच भंग राजयोग बनेगा। और जब नीच भंग राजयोग बनता है तो जीवन में बहुत सारे बदलाव लेकर आता है। ये जानते हैं मेष राशि वालों का हाल। देखिए, अभी वर्तमान में जो शनिदेव हैं वो आपके जीवन में आपके भाग्य को बदलने वाले हैं, क्योंकि आपके दसम भाव के अंदर अपने ही घर में चलेंगे और वो भी पूरे ढाई साल तक। अब जुलाई 2022 तक जीवन में इस राजयोग का फायदा भी मिलेगा, ऊंचाइयां मिलेगी और 15 सितंबर से धन लाभ होने के ज़्यादा संभावना बढ़ेगी, मेहनत का फल मिलेगा और फिर भाइयों का, दोस्तों का साथ मिलेगा, लव लाइफ उत्तम रहेगा, अपना मकान, भूमि, भवन, वाहन का सुख भी देंगे और इस समय आप जो चाहेंगे वो मिलेगा। खासकर जो विद्यार्थी हैं, पढ़ाई पे फोकस बनाए रखें, क्योंकि इस राजयोग का फ़ायदा आपको अब मिलने वाला है और आप ऊंचाइयों को भी प्राप्त करेंगे। एक अच्छी जॉब, अच्छे जगह एडमिशन होना, विदेश यात्राएं कराना, विदेश से लाभ होना जैसी चीज़ें आपके जीवन में होने वाली है। तो समय का फ़ायदा तो उठाना होगा। जो वृषभ वाले हैं, चल रही है आपके ऊपर, तो आपके लिए 2025 तक आपकी राशि से पूरे यहाँ पर देखिए राजयोग बनाकर ही चलेंगे और इन पाँच सालों में बहुत अच्छा योग कारक ग्रह रहेंगे। अब अगले पाँच साल तक आप खूब पैसा कमाएंगे, क्योंकि अगले पाँच साल तक योग कारक होकर आपके जीवन में सस नामक महापुरुष राजयोग बनाकर चलेंगे। तो यकीनन समय का फ़ायदा उठाना चाहिए। और वैसे भी अगर उनकी कृपा हो जाए तो वृषभ वालों का पूरे लाइफ लगभग शनिदेव ही कंट्रोल करते हैं। और 15 सितंबर से जैसे ही गुरु शनिदेव के साथ होंगे, पैतृक संपत्ति प्राप्त होने की संभावना बढ़ जाएगी। और अभी सस नामक महापुरुष राजयोग का फायदा आपको उठाना होगा और ईमानदारी से कार्य करें, जीवन में वो सब कुछ प्राप्त होगा जिसके आप हकदार हैं। तो दो कदम आगे बढ़ाइए, यात्रा के योग बनेंगे, लेकिन कोई गुप्त बात उजागर ना हो जाए तो ध्यान रखना है, बेवजह के विवादों में मत पड़िएगा। अब बात करते हैं कर्क राशि की।
देखिए, स्वराशि के अंदर हैं। अब आपको अभी जो ढाई साल हैं उतने अच्छे फल तो नहीं देंगे, लेकिन फिर भी आपके जीवन में ऊंचाइयां प्राप्त होंगी, क्योंकि इस समय जुलाई 2022 तक आप ये समझ लें कि बहुत कुछ प्राप्त होने वाला है, लेकिन बहुत कुछ संभाल के रखना है। अच्छा क्या होगा? कानूनी मामलों में सफलता मिलेगी। दुश्मन, शत्रु, विरोधी ये शांत रहेंगे। इसमें यात्रा की संभावना बनेगी। आपके इनकम बढ़ेंगे। धन आने के कई स्रोत बनेंगे। अगर आप अभी तक कर्ज में फंसे थे वो चुका पाएंगे। वैवाहिक जीवन वैसे सामान्य है, कोई खास नहीं दिख रहा, क्योंकि थोड़ा सा आपको रिश्ते को संभालना भी होगा। अगर आप अविवाहित हैं तो रिश्ता तय हो सकता है। जो सिंह वाले हैं, राजयोग बनेगा और आपके लिए जुलाई 2022 से 2025 तक का जो वक्त है खूब पैसा कमाने का है। यानी मान सम्मान तो मिलेगा, ऊंचाइयों पर भी जाएंगे और धन खूब आएगा। अगर आप विदेश जाना चाहते हैं तो आपका सपना भी पूरा होगा, फैक्ट्री इंडस्ट्री से लाभ होगा, लेकिन मेहनत करना होगा। मेहनत से भाग्योदय होगा। लेकिन धन के मामलों में किसी पर भरोसा ना करें। धन के लेन देन में बहुत सावधानी रखें और आर्थिक रूप से कहीं परेशानी ना हो जाए इसका ध्यान रखें। हो सकता है कुछ ऐसी योजनाएं जो अधूरी रह जाए, लेकिन एक बात है कि ज्ञान में बढ़ोतरी होगी। जो विद्यार्थी हैं उनको विशेष लाभ होगा। विदेश से लाभ, विदेश यात्राएं, विदेश में जॉब, विदेशी व्यापार से लाभ। लेकिन नौकरी में अभी बदलाव मत कीजिए, अभी शांत रहिए, जैसे हैं वैसे ही आगे बढ़ते चले जाइए। तुला राशि आपके लिए तो शनिदेव की वैसे भी आप सबसे प्रिय राशि हैं, तो जीवन में धन, जमीन, जायदाद का सुख, अपना मकान नहीं है तो मकान मिलेगा, भूमि, भवन, जमीन सबका सुख मिलेगा। अगर आप जमीन यानी भूमि का कोई कारोबारी हैं तो आपको इसमें लाभ होगा। शनिदेव के अंदर जो चीज़ें आती हैं जैसे पेट्रोलियम, कोयला, माइनिंग, ऑयल, कृषक हैं तो आपके लिए अगले पाँच साल तक बस ये समझ लें इतना कमाएंगे जो आपने कभी सोचा ही नहीं था। मेहनत करना होगा, मेहनत से ही राजयोग फल देता है और दुर्योग बिना मेहनत के भी फल दे देता है, ये तो आपको पता है, तो इसका फायदा आपको उठाना होगा। अब दूसरी तरफ 24 जनवरी 2025 तक लगातार राजयोग है, लाभ होगा। अगर आप खेल से जुड़े हैं तो अच्छा प्रदर्शन होगा, धार्मिक यात्राएं होंगे, जॉब करते हैं तो प्रमोशन भी होगा और उच्चाधिकारियों का साथ मिलेगा। अपने फैसले आप खुद से ले पाएंगे, तमाम रुके हुए कार्य पूरे होंगे। वृश्चिक राशि 2022 जुलाई से 2025 राजयोग चलेगा बनके, महापुरुष राजयोग। तो ऐसे में ये समय आपका भाग्योदय का है, तरक्की होने के योग बनेंगे। इस समय धन भी आएगा और कई तरह से आपको लाभ मिलेगा। खासकर जो जॉब करते हैं, जो व्यापारी हैं, उनके लिए ये वक्त आपके उम्मीद से कहीं ज़्यादा अच्छा रहेगा। बस वाणी पर कंट्रोल रखना है। वाणी को जैसा आप चाहेंगे वैसे बना सकते हैं और उसी का अनुसार आपको फल मिलेगा। रुके हुए कार्य जो बहुत लंबे समय से पेंडिंग है, एक बार फिर से चल पड़ेंगे। तो वाणी का प्रयोग आपको सही तरीके से लच्छेदार बना के करना है ताकि आगे चलकर लाभ मिलता रहे। अब बात करते हैं मकर राशि की। अब लग्न में बैठे हैं तो यहाँ पर भले ही साढ़े साती छाती पे चल रही है, लेकिन भूमि से लाभ, जमीन जायदाद से लाभ, खेती गृहस्थी है, किसानी है तो लाभ, अगर कंस्ट्रक्शन बिल्डर हैं, ठेकेदार हैं तो लाभ होगा। पेट्रोलियम, कोयला, रिफाइनरीज, माइनिंग, तमाम तरह के कार्य हैं, उनसे लाभ होगा। यानी जो भी चीज़ें उनके अंतर्गत आती हैं उन चीज़ों में भाग्य आजमाएं तो लाभ जरूर होगा। अब सफलता के साथ स्थान परिवर्तन के भी योग बनेंगे, लेकिन अपने स्वास्थ्य का थोड़ा ख्याल रखिएगा, क्योंकि लग्न में यानी आपके शरीर में बैठ गए हैं शनिदेव, तो यकीनन स्वास्थ्य में निगेटिव प्रभाव है। इस समय जो विद्यार्थी हैं, छप्पर फाड़ सफलताएं मिलेंगी, विदेश यात्राएं करवाएंगे, विदेश से लाभ होगा, विदेशी कंपनी में जॉब प्राप्त होना, विदेशी भूमि से लाभ प्राप्त होना, ये तमाम चीज़ें आपके लिए अब होने वाला है। समय का फायदा तो उठाना होगा। कुंभ राशि साढ़े साती की शुरुआत तो हो चुकी है, अब बैठे हैं खर्च के स्थान पे, लेकिन फिर भी ऊंचाइयां देंगे, कोई नहीं रोक सकता। क्या क्या मिलेगा? जैसे इस समय आप थोड़े खर्चे करेंगे, अब खर्च के स्थान में खर्च तो करेंगे, पर किस पे? सुख साधन पर। अब जैसे अपना मकान नहीं है तो अपना मकान एक से दो, दो से चार हो सकते हैं, अपना वाहन का सुख, इन चीज़ों पे खर्च होंगे, लेकिन अपने पेट का, अपने गले का ध्यान रखिएगा, संतान का बहुत ख्याल रखिएगा, मान सम्मान बढ़ेगा। और अभी अपने कार्यों में बदलाव ना करें, जैसे चल रहा है वैसे ही चलने दें, धैर्य बनाए रखें। हर हर महादेव।